तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे सीलिंग फ़ैन के बारे में। तो दोस्तों, सीलिंग फ़ैन में आपने देखा होगा कि अलग अलग स्टेटर आते हैं 12 कॉइल का 14 कॉइल का और 16 कॉइल का। तो इनमें कंफ्यूजन होता है कि कौन से फ़ैन में कितनी टन डलेंगी और कौन सा नंबर इसमें तार डलेगा। तो इस कन्फ्यूज़न को मैं क्लियर करूँगा और आपको बताऊँगा कौन से सीलिंग फ़ैन में आपको कितने टन डालने चाहिए और कितना नंबर वायर आएगा, जिससे आपके सीलिंग फ़ैन की काफ़ी अच्छी स्पीड आएगी। तो आपको करना कुछ नहीं है, सिर्फ ये वीडियो पूरा देख लेना है, उसके बाद आपको भी समझ में आ जाएगा किस नंबर से हम कितने टन स्टेटर के अंदर डालेंगे। तो दोस्तों, मेरा नाम है समय और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल टेक्निकल समय। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं वीडियो।
तो दोस्तों ये सीलिंग फ़ैन है हमारे पास 12 कॉइल का, इसके वाइंडिंग डेटा के बारे में बात करेंगे। 12 प्लस 12 कॉइल है, रनिंग में इसके टन है 410 और स्टार्टिंग में है इसके 490 टन। इस डेटे से आप इसको वाइंडिंग कर सकते हैं, स्पीड काफ़ी अच्छी आएगी। इसका गेज भी बताऊंगा लास्ट में आपको। इसके बाद हम बात करेंगे 14 कॉइल के पंखे की। तो इसमें आपको डालने हैं रनिंग में 390 टन और स्टार्टिंग में 370 टन, और इसका भी डेटा मैं आपको लास्ट में बता दूंगा। तो यहाँ पर इसके बाद हम बात करेंगे 16 प्लस 16 कॉइल की। इसमें आपको डालने होते हैं 375 टन और स्टार्टिंग में 350। तार का नंबर है 36। इसके अलावा और जो पंखे आते हैं उसमें आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। और दोस्तों अगर आप इसमें 35 नंबर डालना चाहते हैं तो इसमें जो मैंने टन बताए उसमें से आप 10-10 टन कम कर लीजिए। जिसमें मैंने 375 बताए उसमें आप 365 लगाएं और जिसमें मैंने 410 बताए हैं उसमें आप 400 लगाएं। उस तरीके से आप इसको वाइंडिंग कर सकते हैं। स्पीड काफ़ी अच्छी आएगी, कोई भी दिक्कत आपको इसमें नहीं आएगी।
तो फ्रेंड्स आपने देखा, मैंने आपको बताया कि किस तरीके से आप 12 और 14 और 16 कॉइल के स्टेटर में टन डाल सकते हैं और इसमें वायर डाल सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करूंगा आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक शेयर जरूर करें। मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।